किसान भाइयों, क्या आप जानते हो कि एक छोटा सा कीट आपके फसलों का कितना नुकसान कर सकता है? मैं बात कर रहा हूँ रेड माइट के बारे में, यानी लाल मकड़ी के बारे में। ये छोटे से कीट आपके फसलों में बहुत ही तेज़ी से फैलता है और आपके फसलों को इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचाता है जिसको जानने के बाद आप तंग रह जाओगे। इसको कंट्रोल करना उतना ही मुश्किल होता है जितना इसको पहचानना मुश्किल होता है। आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगभग देश के हर छोटे बड़े किसान इस रेड माइट यानी लाल मकड़ी से परेशान हैं। लेकिन आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इस रेड माइट यानी लाल मकड़ी से चुटकी में निपट लोगे। और अगर आप सब्जियों की खेती करते हैं तब तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इस रेड माइट यानी लाल मकड़ी को पूरी तरह हंड्रेड ऑन हंड्रेड कैसे कंट्रोल करना है। तो किसान भाइयों, ये जो रेड माइट है यानी लाल मकड़ी, इसको कंट्रोल करने से पहले इसको समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इसको अगर आप समझ लोगे तो आपके फसलों में कभी भी रेड माइट का अटैक ही नहीं होगा। और रेड माइट के अटैक के वजह से जो नुकसान हमारे फसलों को होता है, आप उस नुकसान से भी बच जाओगे। और इतना ही नहीं, अगर आपके फसलों में ऑलरेडी रेड माइट यानी लाल मकड़ी का अटैक हो चुका है तो आप उसे कंट्रोल करने में भी हमेशा दूसरे किसानों से आगे रहोगे। इसीलिए जो मैं बताऊँगा उसे ध्यान से सुन के समझने की कोशिश करिएगा। ज़रूरी पड़े तो वीडियो को बार बार देखिए, पर समझिए। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ ये आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। तो किसान भाइयों, ये जो रेड माइट है ये ज़्यादातर गर्मियों के दिनों में हमारे फसलों में अटैक करती है। मतलब जब ठंडी चली जाए और गर्मी आने लगे या फिर आ चुकी हो तो ऐसे समय ये हमारे फसलों में अटैक करती है। इसके अलावा अचानक मौसम में बदलाव आने पर भी इसका अटैक हमारे फसलों में देखा जाता है और कभी-कभी तो ये बारिश के दिनों में भी हमारे फसलों में अटैक करती है। ये ज़्यादातर सब्जी वर्गीय फसलें जैसे टमाटर, बैगन, बीन्स, भिंडी, मिर्च इत्यादि हो गए, इन सब में ज़्यादा अटैक करती है। इसके अलावा करेला, लौकी, कद्दू, इन सब में भी अटैक करती है और स्ट्रॉबेरी, मक्का, खीरा, तरह तरह के फसलें जो होती है, बहुत सारे फसलों में ये अटैक करती है। ये रेड माइट उन किसानों को भी परेशान करता है जो फ्लावर की खेती करते हैं। अब अगर बात करें कि ये रेड माइट यानी लाल मकड़ी किस तरह से हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाता है, तो किसान भाइयों, जो फीमेल रेड माइट होती है यानी मादा रेड माइट जो होती है लाल मकड़ी, वो सबसे पहले हमारे पौधे के पत्तियों के नीचे बैठती है और वहाँ अंडे देती है। उसके बाद जब वो अंडा फूट के लार्वा बनती है तब वो लार्वा हमारे पत्तों में से क्लोरोफिल चूसती है या जो भी न्यूट्रिशन या मिनरल हमारे पत्तों में रहती है वो उसे चूस के खा के बड़े होते हैं। इससे क्या होता है कि हमारे पत्ते जो है वो पहले की तरह नॉर्मल, हरा भरा और स्वस्थ नहीं रहता है। और पौधे की अच्छी ग्रोथ और अच्छी उपज के लिए पत्तों का स्वस्थ और हरा भरा रहना कितना ज़रूरी है ये आपको भी पता होगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि जब ये लार्वा हमारे पत्तों को इस तरह से नुकसान पहुंचा रहा होता है तब हमें पता भी नहीं चलती है। तो एक तो इस तरह से ये हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाता है। दूसरा जो तरीका है कि जब वो लार्वा फूट के माइट्स बन जाते हैं तब तो वो छोटे-छोटे मकड़ियाँ होती है, तो वो छोटे-छोटे मकड़ियाँ बड़े होने तक, मतलब जब अपना अडल्ट प्रॉपर बड़े हो जाते हैं उस समय तक ये हमारे पत्तों को और नुकसान पहुंचाता है। और इतना नुकसान पहुंचाता है कि हमारे पत्ते नीचे की तरफ मुड़ने लगते हैं, पत्तों पे पीला पीला, सफ़ेद सफ़ेद दाग धब्बा या स्पॉट जो भी आप कहते हैं वो बनने लगते हैं। फिर जो पत्ते हैं वो सूख के झड़ जाते हैं और इसको अगर आपने समय रहते नहीं रोका तो आपकी पूरी पौधा भी सूख सकता है और उपज में तो तेज़ी से गिरावट आता ही है।
अच्छा, इसके बाद जब ये रेड माइट यानी लाल मकड़ियाँ अपना पॉपुलेशन मतलब संख्या बढ़ा लेती है आपके फसलों में, तब ये कुछ इस तरह से आपके जो नई डालियाँ होती है, नई पत्तियाँ होती है, उसको अपनी जालियों में जकड़ लेते हैं। इससे आपके पत्तों को, पौधों को और नई डालियों की विकास में, वृद्धि में, उपज में कितना नुकसान हो सकता है, आप इन तस्वीरों को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके अलावा भी ये और कई तरह से हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए मैंने बोला कि जब आप जानोगे कि इसके वजह से हमारे फसलों को कितना नुकसान होता है, तब आप तंग रह जाओगे। मतलब आप खुद ही सोचिए कि इस छोटे से रेड माइट की वजह से हमारे पौधों की जो वृद्धि होती है वो अफेक्टेड होती है, पौधे की उपज में इफेक्टेड होती है, पौधे स्वस्थ हरा भरा नहीं रहता है, पौधा सूख जाता है, झड़ जाता है, पौधों के इस तरह से ये जालियों में जकड़ लेते हैं, तो कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है हमारे फसलों को अगर ये रेड माइट को हम समय रहते नहीं कंट्रोल करें तो। इसीलिए मैं आपको कुछ दवाई और तरकीबों के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फसलों में रेड माइट को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लोगे। लेकिन इससे पहले ये समझ लेते हैं कि इस रेड माइट को पहचानना कैसे है, मतलब आइडेंटिफाई कैसे करें कि हमारे फसलों में रेड माइट का ही अटैक हुआ है। क्योंकि ऐसे बहुत सारे किसान हैं जिनको रेड माइट की अटैक पहचानने में बहुत वक्त लग जाता है, और कुछ किसान तो ऐसे भी हैं जिनको पता भी नहीं चल पाता है कि उनके फसलों में रेड माइट का अटैक हुआ है, और जब तक पता चलती है तब तक बहुत देर हो जाती है। तो ऐसे किसानों को कहना चाहूँगा कि देखो, जब भी आपके फसलों में रेड माइट का अटैक होगा तो आपके पत्ते जो है ऊपर से इस तरह से पीला पीला पड़ने लगेगा। अब पीला पीला अर्ली ब्लाइट होने पर भी पड़ता है, लेकिन अर्ली ब्लाइट होने पर पत्ता आपके इस तरह से नीचे की तरफ मुड़ने या सिकुड़ने नहीं लगते हैं, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा इस रेड माइट के अटैक की वजह से आपके पत्तों पे इस तरह से सफ़ेद सफ़ेद स्पॉट भी पड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पत्ते इस तरह से नीचे की तरफ से गड्ढा गड्ढा बनने लगे और गड्ढे लाल लाल से दिखने लगे तो आप समझिए कि ये भी रेड माइट का ही अटैक है। और अगर आप और ज़्यादा कंफर्म होना चाहते हैं तो आप क्या करिएगा कि आपको जो पत्ते लगे कि रेड माइट के वजह से अफेक्टेड है, उन पत्तों को लीजिए और उन पत्तों के नीचे जो है थोड़ी सी मिट्टी डालिए और मिट्टी डाल के उन पत्तों को झटकिए। देखिए अगर मिट्टी पत्तों में चिपक जाए तो समझिए कि रेड माइट का अटैक हुआ है। और पत्तियों के नीचे ना कभी-कभी जाली भी बनी रहती है, तो आप उसे भी देख के समझ सकते हैं कि आपके फसलों में माइट का अटैक हुआ है। इसके अलावा एक और जो तरीका है, वो तरीका जो नॉर्मली किसानों को पता चलता है, वो ये तरीका है कि जब ये रेड माइट बड़े-बड़े हो जाते हैं तब सीधा देख के आप इसे पता कर सकते हैं, ये लाल रंग के होते हैं, इसीलिए इसको रेड माइट भी कहा जाता है। तो ये कुछ तरीका है रेड माइट के अटैक को आइडेंटिफाई करने का। अब अगर बात करें सबसे ज़रूरी कि इस रेड माइट को यानी लाल मकड़ी को कंट्रोल कैसे करना है, तो देखो इसको कंट्रोल करने के दो सबसे बड़े तरीका है, एक तो ऑर्गेनिक तरीके से और दूसरा है इनऑर्गेनिक तरीके से। ऑर्गेनिक तरीके से जो है वो वक्त थोड़ा ज़्यादा लग जाता है रेड माइट को कंट्रोल करने में, और हम अगर ज़्यादा वक्त देंगे रेड माइट को कंट्रोल करने में तो हमारे फसलों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसीलिए हम लोग इनऑर्गेनिक माइटीसाइड का इस्तेमाल करके इस रेड माइट यानी लाल मकड़ी को जल्दी से जल्दी कंट्रोल करेंगे ताकि हमारे फसलों को कम से कम नुकसान हो।
तो जिन माइटीसाइड्स के बारे में मैं बताऊंगा उसको अगर मेरे बताए गए तरीके से आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको 100 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और फिर वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो आपको आगे चल के बहुत ज़्यादा काम आएगा। लेकिन अभी वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं माइटीसाइड्स के बारे में, जो माइटीसाइड इन रेड माइट को कंट्रोल करने के लिए बेस्ट माना जाता है। तो देखो, इस लिस्ट के तीसरे नंबर पे, मतलब नंबर तीन पे जो माइटीसाइड है वो है क्रिस्टल कंपनी का अबासिन। इसमें जो टेक्निकल आता है वो है अबामेक्टिन एक दशमलव नौ परसेंट। ये रेड माइट को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त दवाई माना जाता है और इसके रिजल्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त हैं। इसमें ट्रांसलेमिनर एक्शन भी है, जिसके कारण ये पत्तों के नीचे छुपे हुए red mites को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लेते हैं। अगर इसकी डोज की बात करें तो 15 लीटर की पानी की टंकी में 15 एम एल अबासिन घोल के अगर आप स्प्रे करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा कि जब भी आप किसी भी प्रकार के मकड़ियों को कंट्रोल करने के लिए किसी दवाई का स्प्रे करेंगे तो उससे पहले दिन या उसी दिन सुबह को आप ठंडी पानी से पूरे पौधों को अच्छे से वॉश कर देना। इससे क्या होगा कि पौधों पे जो धूल मिट्टी जमी होती है वो भी साफ़ हो जाएगी और मकड़ियों की जो जालियाँ होती है, मकड़ियाँ होती है, वो भी पौधों से नीचे गिर जाती है। और शाम को आप स्प्रे कर दीजिएगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और इस ठंडे पानी में अगर आप चाहें तो सल्फ़र भी मिला सकते हैं, इससे आपको और ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अब अगर बात करें कि सल्फ़र कितना लेना है तो देखो 200 लीटर पानी में 60 से 70 ग्राम सल्फ़र लेके स्प्रे आप कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मत लीजिएगा, इतना ही काफ़ी होता है। लेकिन एक चीज़ याद रहे हमेशा कि जब भी आप पानी से स्प्रे करेंगे तो पूरे ऊपर से नीचे तक पौधे को स्प्रे करिएगा और अच्छे से डीप स्प्रे करके उसको वॉश करिएगा, फिर दवाई का स्प्रे करिएगा, तब आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। और अगर ठंडी पानी ना हो तो नॉर्मल पानी से भी आप स्प्रे कर सकते हो, लेकिन यही कि उसको अच्छे से वॉश करना है, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे नंबर पे जो माइटीसाइड है उसके बारे में। तो किसान भाइयों, दूसरे नंबर पे जो माइटीसाइड है वो है बायर कंपनी का मोवेंटो एनर्जी। इसमें जो टेक्निकल आता है वो टेक्निकल है स्पायरोटेट्रामेट ग्यारह दशमलव एक परसेंट और दूसरा जो टेक्निकल आता है वो है इमिडाक्लोप्रिड ग्यारह दशमलव एक परसेंट। ये टेक्निकल भी रेड माइट को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त है, इसीलिए मैंने इसको दूसरे नंबर पर रखा है। इसमें भी ट्रांसलेमिनर एक्शन आपको मिल जाएगा और इसकी जो डोज लेनी है आपको वो 15 लीटर की पानी की टंकी में 25 से 30 एम एल मोवेंटो एनर्जी घोल के आपको स्प्रे करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इससे भी बहुत ही तेज़ और बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा माइट्स को कंट्रोल करने में। अब बात करते हैं नंबर एक दवाई के बारे में जो माइट को कंट्रोल करने के लिए बेस्ट माना जाता है, तो वो दवाई है बायर कंपनी का ओबेरोन। इसमें भी आपको ट्रांसलेमिनर एक्शन देखने को मिल जाएगा। इसकी जो टेक्निकल है वो है स्पायरोमेसिफेन बाईस दशमलव नौ परसेंट एस सी। इसकी जो परफेक्ट डोज है वो आपको एक एम एल लेना है एक लीटर पानी में, मतलब पंद्रह लीटर की पानी की टंकी अगर हो आपके पास तो उसमें पंद्रह एम एल ओबेरॉन घोल के अगर आप स्प्रे करते हैं अच्छे से तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल जाएगा। बशर्ते कि आपको स्प्रे से पहले पानी से अच्छे से पौधों को वॉश कर देना है, धो देना है, उसके बाद आप स्प्रे करें, इससे आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर आप नहीं कर पाते हैं तब आप सीधा दवाई का भी स्प्रे कर सकते हैं, इससे भी आपको रिजल्ट मिल जाएगा, लेकिन वैसे में आपको ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। बस यही आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं उस बोनस टिप के बारे में जो आगे चल के आपको बहुत काम आएगा। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लीजिए ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अब आते हैं वीडियो में वापस और बात करते हैं बोनस टिप के बारे में। तो देखो, बोनस टिप ये है कि आपको यहाँ तक तो पता चल गया होगा कि रेड माइट जो है वो गर्मियों के दिनों में या गर्म मौसम में ज़्यादा हमारे फसलों में अटैक करती है। मतलब ये कि गर्मी यानी ह्यूमिडिटी अगर कम होगा तो हमारे फसलों में रेड माइट का अटैक होने का संभावना भी कम होगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि गर्मी के मौसम में जो ह्यूमिडिटी हाई होती है हम उसको कम कैसे करेंगे, या फिर इसे कम करना पॉसिबल है भी या नहीं। तो देखो, सच्चाई के साथ अगर बताऊं तो आप मौसम के साथ नहीं लड़ सकते हो, लेकिन आप जुगाड़ लगा सकते हो। अच्छा, यहाँ एक बात बता दूं कि जिन किसानों को ह्यूमिडिटी का मतलब नहीं पता उनको बता दूं कि जो हमारी हवा होती है उस हवा में पानी या जल बाष्प जो मौजूद होती है उसी को ह्यूमिडिटी या आर्द्रता कहते हैं। इसीलिए जैसे जैसे हवा में पानी का मात्रा कम होते रहता है हमारी ह्यूमिडिटी जो है वो हाई होते रहती है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ लीजिए। और अब आते हैं वीडियो में वापस। तो जो जुगाड़ है वो ये है कि आपको अपने फसलों में प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट करना होगा, अच्छे से करना होगा। इसकी जो सही तरीका है वो ये है कि आपको टाइम टू टाइम ठंडी पानी का सिंचाई आपके खेतों में करना होगा ताकि प्रॉपर नमी बनी रहे और ये चीज़ आपके पौधों को ठंडी हवा देने में मदद करेगा। इससे क्या होगा कि रेड माइट का अटैक होने का संभावना भी आपके फसलों में कम रहेगा और आपके पौधे अच्छे से वृद्धि ले पाएंगे, हरे भरे और स्वस्थ रहेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि थ्रिप्स को कैसे कंट्रोल करना है या अपने फसलों को थ्रिप्स से कैसे बचा के रखना है तो आप इस वीडियो को क्लिक करिए। इसमें मैंने डिटेल में समझाया है सब कुछ। मिलूंगा वहीं पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।